हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल इंप्रूफ यूर नॉलेज में आप से भी कश्वागत है। आज में आयूर वेदिक काढ़ा की रेश्बी लेकर आए हूँ। सर्दी का मौशन आ रहा है। सर्दी जुपा मुखार होना अनिवार्य है। तो उसे बसने के लिए हम काढ़ा बनाएंगे। यह काढ़ा हर ओपर के लोगों के लिए खाइदे मन होता है। तो इस रेश्बी को आप लाज तक देखिए। अगर यह यह उविनिटी को बढ़ाने वाली काढ़ा की रेश्पी आपको अच्छी लगे। तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शियर जरूर कीजिए। तो चलिए फटा फट हम काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। काढहा बनाने के-लिए हमने एक पैन ले रखा है। Ncast must को हम अ करेंगे और इसमें हम डालेंगे 44 g पानीere. ग्लच सी यह तीम ग्लाज पानी है। इससे हम चाढ़ गने के-लिए काढहा बनाके करेंगे। पानी को हम उबलने देंगे और इसमें हम सबसे पहले डालेंगे दाल चीनी एश्टीक, तो हम एश्टीक को 2-4 टुकड़े में तोड़के डालेंगे, तो यहां पर हमने इसे तोड़ लिया है, उसके बाद हम इसमें 2 तेज़ पत्ती डालेंगे, यह सारे इंग्रिदियंस हीम हम काढ़ी में चार छोटी वाली इलाइची यानि कि हरी इलाइची डालेंगे दस से बाड़ा ब्लैक पेपर, काली मिर्श और एक बड़ी वाली इलाइची तो इसे हमें थोड़ा सा क्रश करके डालना है जिससे सारे फ्लेवर अपने काढ़ा में आ सके तो यहां पे हम एक खल लिये हैं और इसमें इन तीनों शामगडी को डाल देंगे और इसे हम दरदरा कूटेंगे, ज्यादा पॉर्डर नहीं बनाना है क्योंकि अगर हम बच्चे को देते हैं तो यह मुझ में आएगा तो हम दरदरा ही कूट के डालेंगे तो आप देख सकते हैं हमने दोनों इलाइची इपलाइट पेपर को दरदरा कूट लिया है अब हम इसे पानी में छोड देंगे साथ पे हम डालेंगे इसमें अदरग तो यहां पे हमने एक इंच अदरग का टुकडा लिया है एक ग्रेटर की मदद से इसे हम ऐसे घेश लेंगे अदरग को हमें इसे ग्रेट करके डाल देना है अब चाहें तो पूट के भी डाल सकते हैं पर इसका साड़ा फ्लेवर्ट पानी में आना चाहिए अब हमने लिया है कच्छी वाली हल्दी हल्दी को भी हम ग्रेटर की मदद से खीश लेंगे सब को पता है हल्दी में इंटेवेटी करता है खांसी जुपाम के लिए बहुत ही बढ़िया और सभी है बोटी में दर्द हो तो भी हम हल्दी खाते हैं कॉफ हो उसमें भी फायदा करता है अगर आपके पास कच्छी वाली हल्दी नहीं है तो घर में शुखी हल्दी पौडर डाल सकते हैं हमने हल्दी को ग्रेट किया अब इसमें हम डालेंगे तुलसी पत्ता तुलसी पत्ता सबके घर में अवलेबल होता है अगर आपको छोटी वाली तुलसी पत्ता मिल जाए तो बहुत बढ़िया है उसका फायदा जादा होता है नहीं तो कोई भी चलेगा तुलसी पत्ता भी खाशी में बहुत फायदे मन्द है अब हम टेश्ट को बढ़ाने के लिए गूर डालेंगे यानि की जैगरी हम सारे इं पारे शामंगरी का फ्लेवर पानी में आएगा और ये फायदा करेगा तो हमें फ्लेम स्लो कर देना है और कभर करके इसे दस से बार मिनट तक उबलने देना है बार मिनट हो चुके हैं चलिए अपना काढ़ा चेक कर लेते हैं तो अगर आप चाहें तो काढ़ा का एश्टी पें ले सकते हैं इससे बहुत जल्दी इस फिक्टन कट जाता है तो काढ़ा तैयार है चलिए हम इसे ज़ान लेका we'll राधा लेंगे और इसे छान लेंगे तो हमने चार जनौ के लिए काठा बनाया है चार ग्लाश लिया है इस चेनर की मदद से हम काठा बनाना कितना आशान है और इसमें से हम बच्चों को आधा ग्लाश दो साल पिस सिशणू को छार से पांच चम्मच दे सकते हैं यह काढ़ा सभी के लिए फाइदे मंद हैं और इसे हम शीप करके पीएंगे तो और ज्यादा फाइदा करेगा काढ़ा गरम होनी चाहिए तो फिर इस काढ़ा को आप भी बनाएए अपने यो मिनीटी को बढ़ाएए अगर अच्छी लगे तो म आएफ शक्राई और शे यादे लुर्कीजी नहीं वार्ट